हेलो एवरीवन, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं कमल ककड़ी की सब्ज़ी। इसको बनाने के लिए मैंने एक केजी कमल ककड़ी लिया है। उसे अच्छी तरह से धो लिया है, पोंछ लिया है और मोटा साइज़ का ही लिया है। आप भी मोटा साइज़ ही लीजिए। और उसको दोनों साइड से काट लिया है, देखिए मैंने, और काट कर ये चेक कर लिया है कहीं उसके अंदर मिट्टी तो नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि उसके अंदर मिट्टी भरी होती है और हमें पता भी नहीं चलता, जब काटते हैं तब दिखता है। तो पहले काट कर चेक कर लीजिए दोनों साइड से। देखिए मैंने चेक कर लिया है, उसमें मिट्टी बिल्कुल भी नहीं है। आइए अब इसे गोल गोल शेप में काट लेते हैं। ये देखिए ऐसा मैंने ये गोल गोल शेप में काटा है इसे। सभी सब्जियों को काटने के बाद प्रेशर कुकर में एक सीटी आने तक बॉईल करना है। इससे पहले कि कुकर में जब भी बॉईल करने के लिए चढ़ाएँ, आधी चम्मच नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए उसमें। इसके बॉयल होते तक आइए जब तक मसाला रेडी करते हैं। मसाला बनाने के लिए मैंने लिया है चार बड़ा प्याज, छः टमाटर, एक बंच लहसुन, दो इंच अदरक के टुकड़े और पाँच छः हरी मिर्च। देखिए मैंने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है, कढ़ाई पे तेल डाल दिया है। हमारा कमल ककड़ी बॉयल हो चुका है। अब उसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन होने के लिए इसे फ्राई कर रही हूँ। पहले हम हल्दी और नमक डाल चुके हैं, तो देखिए इस पे हल्दी का अच्छे से कलर भी आ गया है और नमक भी अंदर चला गया होगा और ये सॉफ्ट भी हो गया होगा। क्रंच क्रंच की आवाज़ भी नहीं आएगी जब खाएँगे इसे तो। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे बाहर प्लेट में निकाल लेते हैं कढ़ाई से। इसमें आधा चम्मच जीरा, थोड़े से मीठी पत्ती, कड़ी पत्ती जिसको बोलते हैं, बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसे थोड़ा ब्राउन करेंगे, गोल्डन ब्राउन। इसके बाद जो लहसुन, अदरक और प्याज का जो पेस्ट बनाया है, देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब लहसुन, अदरक, प्याज का पेस्ट डालेंगे इसमें और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे अच्छी तरह से। आप देख सकते हैं हमारा लहसुन, प्याज और अदरक का पेस्ट अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ टमाटर और इसे भी अच्छे से भूनेंगे। जब तक इसे ढककर दो तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। देखिए अब टमाटर फिफ्टी परसेंट गल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर आधी चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धन, धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, क्योंकि नमक हमने पहले ही डाला हुआ है बॉईल करने के समय, तो नमक अपने अनुसार डालिए, कम मात्रा में डालिए। अब इसे फिर अच्छी तरह से भूनेंगे। जब तक भूनेंगे जब तक कि मसाला कढ़ाई में तेल तेल ना छोड़ दे तब तक। अब डालेंगे गरम मसाला।
ये देखिए, हमारा मसाला भुन भुन गया है। अब हम इस पे कमल ककड़ी डाल देंगे। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी रेडी होने वाली है। अब डालेंगे हम हरा धनिया। अब सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। अगर आपको हमारी सब्ज़ी पसंद आती है, रेसिपी पसंद आती है तो आप उसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you everyone.